Hello friend, this side Gurveer. तो आज हमारी वीडियो का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि Abetment, किसी को उकसाना, अगर हम किसी को एनकरेज करना कोई crime करने के लिए, उस पर कितनी सज़ा है और क्या-क्या देखा जाता है कोर्ट के द्वारा कि ये बंदे ने Abetment किया है तो ये इस धारा के अंदर इसके खिलाफ मुकदमा चलेगा। तो चलिए हम अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो पर बढ़ने से पहले मैं अपने व्यूअर्स को कहना चाहूँगा, जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, please do subscribe my channel and press the bell icon so the videos notification will be easily reachable to you. So let's begin with the topic. आज का हमारा टॉपिक है Abetment, section 107 Indian Penal Code और Chapter 5 का ये टॉपिक है। बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ईजिली आपको आज समझ आ जाएगा। और इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम Section 107 कवर करेंगे, उसकी जजमेंट्स देखेंगे जो लीडिंग जजमेंट रही हैं उस टाइम की, और बिल्कुल जो एकदम टॉप मोस्ट जजमेंट होंगी इसकी, वो आपके साथ मैं इसमें शेयर भी करूंगा, जो आपके एग्जाम्स में बहुत पूछी जाती है, क्योंकि टॉपिक कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है आपके एलएलबी और इवन दो एलएलएम और जुडिशरी के लिए भी। तो आपको पता होना चाहिए कि Abetment है क्या चीज़। तो चलिए हम आज अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो टॉपिक है Abetment. Abetment सुनते ही द वर्ड Abetment, तो इसके मीनिंग पर जाते हैं। Abetment मतलब होता है to instigate, to incite someone, encourage someone, किसी को उकसाना कि तू ये ये काम कर। एक नॉर्मल सा एग्जाम्पल मैं स्टार्टिंग टॉपिक में आपको बता देता हूं। मान लीजिए मजिस्ट्रेट ने वारंट इशू किए ए के नाम पर, ए नाम का बंदा था उसके नाम पर वारंट इशू किए और लोकल थाने को भेज दिए गए वारंट, और वहाँ के पुलिस वाले निकल पड़े वो आदमी को गांव में ढूंढने के लिए, भाई वो आदमी कहाँ रहता है ए नाम का। तो वहाँ पे चलते चलते वो बी को मिले। बी ने जब मिले तो बी से पूछा गया कि ए नाम का बंदा इस गांव में कहाँ पर रहता है। तो बी ने क्या किया, जान पूछकर जेड को बता दिया कि ये ए है, और पुलिस ने ए मानते हुए जेड को गिरफ्तार कर लिया। यहाँ पर बी ने इंस्टिगेट किया, उनको इंस्टिगेट, समझ गए ना, ये एक तरीका है Abetment. Abetment ये अंडर आएगा Abetment के भी। उसने उनको गलत बताया, उनको अल्टीमेटली रॉन्ग इंफॉर्मेशन दी, इंटेंशनली दी कि वो जान पूछ के ए को ना पकड़ सकें और उसकी जगह वो जेड को पकड़ के ले आए। तो समझ रहे हैं ना Abetment मतलब क्या है। और काफ़ी सारे एग्जाम्पल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो उससे पहले इस वीडियो की Abetment की हम थोड़ी हिस्ट्री जान लेते हैं कि Abetment अल्टीमेटली चीज़ क्या है। Abetment हिंदू लॉ के अगर अकॉर्डिंग बात करें तो हिंदू लॉ में क्या हुआ करता था उस टाइम में, मान लीजिए एक बंदे ने कत्ल किया and that person has given a fatal blow on a head of person, एक ब्लो खींच के उसने मारा एक आदमी के सर पे, वो आदमी मर जाता है। अब जिस बंदे ने उसको इंस्टिगेट किया था कि भाई तू फलाने बंदे को जाके मार, ये प्रोवोक किया था उसको या इनकरेज किया था कि भाई तू उस फलाने बंदे को जाके मारा, तो हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग उस टाइम में उसको सज़ा आधी हुआ करती थी, उसको सज़ा पूरी नहीं दी जाती थी, उसको सज़ा आधी दी जाती थी जिसने इंस्टिगेट किया और जिसने उसको मारा है उसको सज़ा पूरी दी जाती थी, जो भी उस लॉ के अकॉर्डिंग उस टाइम में हुआ करती थी। और इसी तरह when we talk about the English law, English law has categorize this, uh, principle, uh, categorize this, uh, abetment into different principles, different degrees. तो उन्होंने क्या किया था, मान लीजिए किसी ने abetment किया तो वो फर्स्ट डिग्री में, फर्स्ट डिग्री क्या होता था, फर्स्ट डिग्री उसको रखते थे जिसने उसको मारा है, सेकंड डिग्री में उसको रखते थे जिसने उसको इंस्टिगेट किया है, एनकरेज किया है कि भाई ये काम कर। तो इसी हिसाब से इंग्लिश लॉ में पनिशमेंट दी जाती थी। फर्स्ट, अ, डिग्री, अ, जो, अ, प्रिंसिपल ऑफ फर्स्ट डिग्री हुआ करता था, अ, उसको थोड़ी ज़्यादा पनिशमेंट मिला करती थी, और जो second degree of punishment, uh, principle of second degree में आता था उसको कम दी जाती थी। समझ रहे हैं आप, Abetment बहुत ईजी टॉपिक है। और अब बढ़ते हैं हम Indian Penal Code। ये तो हो गया हिंदू लॉ भी, हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग भी, हिंदू लॉ सॉरी कह रहा हूँ, एक हिंदू लॉ ही सॉरी, हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग और सेकंड थिंग इंग्लिश लॉ के अकॉर्डिंग किस तरीके से Abetment उस टाइम में चला करता था। अब Indian Penal Code 1860 की बात करते हैं, उसमें Abetment क्या है, उसमें सिंपली उन्होंने तीन वर्ड से इसको डिफाइन किया है। फर्स्ट वर्ड उसमें उन्होंने बताया इंस्टिगेट। Abetment वो बंदा करता है जिसमें फर्स्ट थिंग देखी जाती है कि वो इंस्टिगेट किया उसने, सेकंड इंटेंशनली किया, sorry engage, second thing is engage, in instigate, second engage. Engage normal सी बात है, जब अबेटर होगा जिसने अबेट किसी को अबेट किया है और जो कर रहा है, मान लीजिए मैं किसी को उकसा रहा हूं तो मैं अबेटर हूं, अल्टीमेटली मैं एक बंदे को जोड़ूंगा ना, नॉर्मल सी बात है, तो इंगेज किया मैंने। Second thing is engage, one और टू पर्सन जिनको भी इंगेज किया। थर्ड इज इंटेंशनली। इंटेंशनली या तो मैं उसको काम करने के लिए रोक रहा हूं, या मैं उसे कह रहा हूं ये फलाना काम कर या ना कर, और Aid भी कर रहा हूं उसे, वो चीज़ प्रोवाइड भी करवा रहा हूं, उसको हार्बर भी कर रहा हूं, अगर उसे शेल्टर की ज़रूरत है तो उसे छुपा भी रहा हूं। एग्जाम्पल के तौर पे देख लीजिए, अगर हम इसकी बात करें इंटेंशनली किसी को हार्बर किया है, मान लीजिए एक आदमी को पुलिस उठा के ले जाने वाली थी और उसको रिमांड पर लेके जाना था पुलिस ने, वो भाग आया पुलिस की कस्टडी से और किसी ने उसको छुपाया। अब जिसने छुपाया उसने Aid का काम किया, Aid हार्बर किया उसको, उसको पुलिस के रिमांड पे जाने से पहले उसको भगा लिया वहाँ से, उसको छुपाया फिर वहाँ पे, ठीक है, तो वो बंदा हार्बर कर रहा है, शेल्टर कर रहा है किसी क्रिमिनल को। तो I have told in the starting of the video कि लास्ट में हम बढ़िया तरह जानेंगे कि इंस्टिगेट, Conspiracy और एडिंग तीनों क्या चीज़ें हैं जो मिलकर Abetment बनाती हैं। तो सबसे पहले जानते हैं INSTIGATION के बारे में, जानते हैं सबसे पहले Abetment बाय INSTIGATION। तो स्टार्ट करते हैं। INSTIGATION सिंपली मीन जो होता है एनकरेज, सजेस्ट करना किसी को, इंसाइट करना किसी को कि आप ये काम करिए। एग्जाम्पल बहुत इजी है जो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था, एक पुलिस वाले को सम्मन, एक वारंट दिए जाते हैं कि आप गांव में लेके जाइए, पूछिए वहाँ पर कौन है वहाँ पे ये बंदा, और पर वहाँ पे बी मिलता है, वो बता देता है ए को, ये बताना होता है ए के बारे में बता देता है कि ए जेड ही है और जेड की ए की जगह जेड को गिरफ्तार कर लिया जाता है, तो वो इंस्टिगेट करता है। सेकंड थिंग जो इसमें है, आप, अ, स-, अ, फ-, पहले इंस्टिगेट में इसी में एक बहुत अच्छी रूलिंग है, अ, प्रतिभा, प्रतिभा दत्त, प्र-, प्रतिभा दत्त वर्सेस स्टेट 1977 की ये एक ब-, बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट है। अगर आप इसमें देखेंगे काफ़ी कुछ इसमें आपको Abetment के बारे में और जानने को मिलेगा। और सेकंड जो इसमें है Abetment बाय Conspiracy। Conspiracy में क्या होता है, अगर मोर देन वन पर्सन होगा, नॉर्मल सी बात है Conspiracy में, तो दो या तीन लोग जितने भी होंगे फिर अकॉर्डिंग उसके आपको पता ही है SECTION 34 या 149 में जो भी अल्टीमेटली उस पर, अ, सुटेबल बैठेगा, पुलिस उन पे वो, अ, एफ आई आर में उस सेक्शन पे एफ आई आर लॉन्च करेगी। तो हम जानते हैं Conspiracy। Conspiracy में क्या होता है, मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ कि आपका घर है, आपके घर में चोर आते हैं और वो आपके जो सर्वेंट है उसके साथ एक, एक एग्रीमेंट करते हैं कि एक तरीके का कि हम आएंगे और रात को आपको दरवाज़ा खुला छोड़ना है और हम आके चोरी करेंगे घर में। ये अल्टीमेटली Conspiracy हो गई आपके सर्वेंट और उनके बीच में एक टाइप ऑफ एन एग्रीमेंट। अगर तो वो दरवाज़ा खोल देता है तो ultimately he comes under the Abetment Conspiracy की। दरवाज़ा वो खोल देता है और चोर नहीं आते मान लो, तो ये Abetment के अंडर नहीं आएगा क्योंकि कमिट नहीं हुआ है अभी तक, वो एंटर नहीं हुए या वो नहीं आए या इसने दरवाज़ा नहीं खोला। और अगर खोल देता है और चोर आ जाते हैं तो अल्टीम-, ultimately it's come under the section 107 Abetment। और लास्ट में हम बात करते हैं सेक्शन में एडिंग। एडिंग का सिंपल मीनिंग होता है कि मान लीजिए तीन दोस्त हैं, मैं, आप और आपका फ्रेंड, हम तीनों ने प्लान किया कि हम एक बंदे को मार के आएंगे। हमने, मैंने और आपने, मैंने और आपने आपके फ्रेंड को बोला मारो मारो, और आपने एक हाथ से उसे नाइफ दे दी।
मैंने तो अल्टीमेटली इंस्टिगेट किया मारो मारो, आपने Aid भी कर दिया उसको, थीफ मतलब नाइफ भी दे दी तो उसने उसे मार दिया, तो ultimately comes under the abetment. मैंने इंस्टिगेट किया, आपने Aid किया और उसने मार दिया, तो अल्टीमेटली प्रॉपर बनाता है Abetment. और लास्ट में एक आपको मैं, अ, फातिमा, अ, फा-, फातिमा नाथ वर्सेस, अ, स्टेट ऑफ असम बहुत इंपॉर्टेंट एक जजमेंट है, ये आप, ये भी इसमें Abetment में काफ़ी, अ, एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो ये भी आप, ये भी आप अच्छी तरह इसे पढ़ लें और, और इसमें आपको, अ, Abetment के बारे में जानने को मिलेगा। Thank you.